कि गुद पूर्णिंग चिल्रन बफोर वी मूब हैद लट अस्रिवाइज वृट वेवेश वॉट व्यूद आ वुटी है अल्ट फ्रीवें है इन अब प्रीवेश वीडियो वुटी अग्री वीडियो विप्री वीपने वीयूट इन प्रीव प्रीवेश्पीव वीयूट होते हैं और वो बहुत ही हस्मुक और टफ लोग होते हैं और इन्यूट्स वो रहते हैं एक्स्ट्रीम नॉठ में जिन्हें इगलूस बोला जाता है इगलूस बने हुए होते हैं स्लाब्स और आइस की द्वारा और समर में यहां के लोग रहते हैं टेंट्स में जिन्हें कहा जाता है टाव फिक्स और आजकल के टाइंग पर ज्यादा तर लोग पक्का हॉसेस में रहते हैं जो कि बने वे होते हैं वोड या फिर स्टोन से हैं आज हम जानेंगे changing lifestyle के portion में की वहां पर greenland की lifestyle कैसी change हुई है तो lifestyle of greenlanders की change हुई हैं काफी सालों से और आजकल के दिनों में वो यूज़ करते हैं rifles, hunting के लिए, motor boards, fishing के लिए और वो town में रहते हैं जहाँ पे shops होती है hospitals होती है, schools है, clubs है और वो रहते एक permanent houses में जो कि बने हुए होते है, stone और woods है वहाँ के लोग काम करते हैं mines में, oil fields में, industries में education और development of industries भी हुई है जिसकी वजे से modernization हुआ है Southwestern coast of greenland जो की warmest और most populated area है नोक जिसे पहले जाना जाता था गोड़ थाब के गोड़ थाब से वो biggest town है और यह modern town यह modern town जहां पर population near about 11,000 people की है और वहां पर air transportation की भी facility है और Denmark और North America के साथ और technology भी change करी है life of the Greenland की so students this is the end of this chapter so students इस chapter में हमने क्या जाना कि जो region between Arctic Circle और North Pole in the Northern Hemisphere और जो between Antarctic Circle to the South Pole in the Southern Hemisphere उसे polar region या फिर Arctic region बोला जाता है और जो name Arctic आया है वो आया है Greek word से जिसका मतलब होता है near the beer और just because यह फार अवे होते हैं equator से तो polar region लाई करते है फ्रिजिज जोन में जिसे तुंद्रा region भी कहा जाता है Greenland जो की Arctic region में है वो हमें जादा से जादा हमें जानने को मिला है कि किस तरीकी की लाइफ फॉलो की जाती है फ्रिजिज जोन में Greenland जो की लाई करती है Northeast of the North America यह largest island है in the world यह largest island है in the world और Greenland जो की पार्ट है Denmark का और Capital of the Greenland is Noam Climate के बारे में हमने यह जाना कि यह फ्रिजिज जोन में है तो यह extremely cold रहती है throughout the year और 80% of the island cover रहती है थिक आइस से और island नज़र आती है white in color Summers यहाँ पे short and cool होते हैं और bright and sunny होते हैं जो average temperature होती है वो minus 5 degree Celsius की होती है और जो average temperature winter में होती है वो होती है माइनस 23 degree Celsius की फिर हमने dancing northern lights के बारे में जाना जहाँ पे हमने जाना कि from early autumn to April से night sky in greenland वो lighted up हो जाती है northern lights के द्वारा फिर हमने जाना iceberg के बारे में जहाँ पे हमने यह जाना कि जब snow melt होती है तो एक बड़ा सा piece ice का वो टूट के glacier से टूट कर वो slide कर जाता है वो चला जाता है sea में और यही सारे blocks of ice को कहा जाता है icebergs फिर हमने vegetation के बारे में यह जाना कि short summer season में ice melt होती है तो small plants like mosses, grasses और bushes ग्रो करती है on the rocks wildlife में हमने यह जाना कि reindeer, polar bear, etc. यह सारे animals greenland में पाय जाते हैं और huskies जो की domestic animals होते हैं और वो उनका इस्तमाल mainly किया जाता है hunting और pulling of sledges के लिए फिर हमने occupation में जाना कि fishing और hunting होती है main occupation greenland के लोगों के लिए और greenland की जो population है वो world की lowest population density है natural resources में हमने यह जाना कि greenland rich है in minerals like lead, zinc, gold, copper and uranium economy में हमने जाना कि country की economy depend करती है fishing industry और fish export के उपर zinc and lead का भी export किया जाता है ट्रांस्पोर्ट में हमने जाना कि sledges जो कि drawn किये जाते है huskies या फिर रेंडियर के द्वारा वो common mode of transportation होते हैं लोगों के लिए for traveling from one place to another life of people में हमने यह जाना कि जो लोग होते हैं वहां के यानि greenland के उन्हें इन्यूट या फिर eskimos बोला जाता है फिर lifestyle काफी change हुई है greenland में आजकल के टाइम पर राइफल्स के इस्तिमाल किया जाता है hunting के लिए motor boats और fishing का भी motor boats इस्तिमाल किया जाता है fishing के लिए लोग towns में रहते हैं छापे shops हैं hospitals हैं schools हैं clubs हैं और वो permanent houses में रहते हैं जो की बने हुए होते हैं stone and woods से और लोग काम करते हैं greenland के लोग काम करते हैं mines में oil fields में industries में और education and development of industries की वचे से modernization आया है greenland में air transportation की भी facility available है with the Denmark and North America technology ने भी काफी change करी है life of greenland की so students this is the end of this chapter please go through this video thank you